चलो तो सवाल बोल रहा कुछ ऐसा कि एक ट्यूब है जिसमें पानी रखा हुआ है तो पानी स्टार्टिंग में यहाँ तक रखा हुआ है, पानी की डेंसिटी कुछ है। सवाल में बोला गया एक ट्यूब है, ट्यूब में पानी रखा हुआ है, बहुत अच्छे से रख दिया गया। अच्छा अब क्या बोला गया कि एक प्लंजर लिए प्लंजर लिए। प्लंजर क्या मतलब क्या है बेटा? एक ऐसा कुछ शेप होता है जिसको आपने इस ट्यूब में रखा और इसको थोड़ा सा प्रेस करा है, प्रेस करके छोड़ दिया है। तो इसको जब आप प्रेस करेंगे बेटा तो क्या होगा? तो क्या होगा? देखो ये जो, शाबाश, बहुत अच्छे, हाँ, ये जो पोर्शन वाला पानी है वो पोर्शन का पानी थोड़ा कम हो जाएगा, उस पोर्शन का पानी थोड़ा कम हो जाएगा और दूसरे पोर्शन का पानी थोड़ा बढ़ जाएगा। तो यहाँ का पानी मान लो ये अपने पास रेफरेंस लेवल पानी थोड़ा कम हुआ और यहाँ से पानी बढ़ जाएगा, ठीक है। तो ये लोअर लिमिट हो गया, ये अपर लिमिट, पानी इतना उठ गया। अगर इनिशियल पानी कुछ यहाँ पे था तो जितना अमाउंट से सपोज y से पानी नीचे आया है तो ये y से ही ऊपर उठ गया होगा, दोनों y y से ही उठा होगा। तो अब यहाँ पर अपने को shm निकालने बोला है, ठीक है, बहुत आसान से हम लोग निकाल सकते हैं इसको। अगर shm बेटा हम लोगों को निकालना है यहाँ पर, अगर shm निकालना है अपने को तो क्या करना चाहिए बेटा, हमेशा फोर्स पहले निकाल लें और फोर्स से क्या आ जाएगा बेटा, फोर्स से एक्सेलरेशन आएगा और एक्सेलरेशन को इक्वल टू हम लोग माइनस ओमेगा स्क्वायर एक्स करके निकाल सकते हैं, ठीक है। बस ये बेसिक कंसेप्ट होता है। अगर यहाँ पर फोर्स देखा जाए बेटा तो कितना प्रेशर लग रहा है हम लोग या प्रेशर का डिफरेंस कितना है वो आराम से बता सकते हैं। तो अगर यहाँ पर प्रेशर का डिफरेंस अपने से देखा जाए वो बता सकते हैं प्रेशर कितना है अपने पास, वो हो जाता है rho g into two Y के बराबर, ये आ गया प्रेशर। अगर फोर्स की बात करें तो प्रेशर इंटू एरिया, फोर्स की बात करें तो प्रेशर इंटू एरिया, यानी ये आ गया अपने पास rho g into two Y into area के बराबर, ये आ गया अपने पास फोर्स, ठीक है, ये अपने पास आ गया फोर्स। अगर फोर्स हम लोगों ने निकाल लिया, area of the cross section है, ये जो एरिया होगा ना बेटा ये है ए। अगर ये पता चल गया अपने को तो हम लोग लिख सकते हैं क्या, एक्सेलरेशन, एक्सेलरेशन, एक्सेलरेशन क्या लिख सकते हैं हम लोग, फोर्स अपॉन मास लिख सकते हैं। हम लोग एक्सेलरेशन को लिख सकते हैं फोर्स अपॉन मास। तो कितना मास ऑफ लिक्विड shm कर रहा है, देखो बेटा ये लिक्विड इधर से पहले इधर जाएगा, ऊपर जाएगा, फिर जब आपने छोड़ दिया तो ये लिक्विड फिर इधर से इधर से इधर से इधर से वापस आएगा। तो shm क्या पूरा का पूरा पानी कर रहा है। मान लो अगर L is the length of tube है, L is the length, length of tube, लेंथ ऑफ ट्यूब। तो मास कितना लिख सकते हैं हम लोग, डेंसिटी इंटू वॉल्यूम लिख सकते हैं। फोर्स हम लोगों ने लिख ही दिया, वो है rho g two Y into area upon, upon हमारे पास क्या आ गया है बेटा, हमारे पास क्या आ गया है, mass is equal to density into area into length के बराबर। तो density into area, density into area, ये तो चले गए, यानी एक्सेलरेशन का जो वैल्यू आया है बेटा वो अपने पास कितना आया है, एक्सेलरेशन का वैल्यू वो आया है two g Y upon L के बराबर आया है। अब अगर अपने को एक्सेलरेशन पता चल गया है, अगर हम लोगों को एक्सेलरेशन पता चल गया है तो हम लोग क्या निकाल सकते हैं, एक्सेलरेशन इज इक्वल टू होता है माइनस ओमेगा स्क्वायर एक्स के बराबर लगभग, है ना। यहाँ भी आप ए और एक्सेलरेशन और वाई के डायरेक्शन अपोजिट है, वाई अगर ऊपर है तो एक्सेलरेशन नीचे लग रहा होगा। अब इसी इक्वेशन को हम लोग इक्वेट कर देते हैं और अपना आंसर आ जाएगा। इसी इक्वेशन को हम लोग इक्वेट कर दें और आंसर आ जाएगा। दोनों इक्वेशन को जरा कंपेयर करो बेटा, तो अगर x की जगह y रखें हम लोग, y displacement है क्योंकि, तो जरा गौर से देखो ये टर्म किसके बराबर है, two g upon y omega square के बराबर है, two g upon L omega square के बराबर है, यानी ओमेगा निकल गया। तो टाइम पीरियड कितना निकल गया यहाँ से बता, time period is equal to two pi upon omega, two pi upon omega, और ओमेगा की वैल्यू कितनी आ गई, ये आ गई एल अपॉन टू जी के बराबर। तो ये आया, ये आया अपने पास टाइम पीरियड। फिर से एक बार बता देता हूं, ध्यान देना, आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा। अगर इसको हम लोग लिखें, इसको हम लोग लिखें बेटा, तो क्या है, फोर्स इज इक्वल टू अपने पास हो, निकालना होता माइनस ओमेगा स्क्वायर एक्स, क्योंकि फोर्स एक्सेलरेशन, एक्सेलरेशन से ये वैल्यू हम लोग लिख सकते हैं। फोर्स कैसे निकालेंगे हम लोग, प्रेशर इंटू एरिया निकालेंगे। प्रेशर निकाल लिया, जितना प्रेशर से चेंज हो रहा है, एरिया निकाल लिया। अब जैसे ही प्रेशर निकल गया, फोर्स निकल गया, तो एक्सेलरेशन निकाल लिया। एक्सेलरेशन के, कितना हुआ बेटा, फोर्स अपॉन मास। मास कितना है, कितना अमाउंट ऑफ लिक्विड आगे, आगे पीछे हो रहा है या फिर टू एंड फ्रो मोशन कर रहा है। तो टू एंड फ्रो मोशन करने वाला जो मास है वो है डेंसिटी इंटू एरिया इंटू पूरा का पूरा लिक्विड। और हम लोगों ने रखा, उसे कट किया, इक्वेट कर दिया ओमेगा स्क्वायर वाई से, तो वहां से हम लोगों को ओमेगा मिला, ओमेगा मिला तो हम लोगों को टाइम पीरियड मिल गया। अच्छा, अपने पास टाइम पीरियड का इक्वेशन था बेटा ये two pi under root L upon two g के बराबर। अगर मान लो हम लोग ऐसा सिचुएशन क्रिएट करें कि अभी का जो अपना ट्यूब है वो कुछ इस टाइप का है, थोड़ा सा इंक्लाइंड कर दिया उसे, इस ट्यूब को हम लोगों ने इंक्लाइंड कर दिया, ये रहा इंक्लाइंड किया हुआ ट्यूब।
ठीक है, इसमें अगर हम लोगों ने पानी भर दिया वापस से और सेम एक्सपेरिमेंट को परफॉर्म करा तो क्या चेंजेस आएँगे? मान लो ये इंक्लिनेशन बेटा अपने पास अल्फा एंड बीटा है, ये मान लो अल्फा, ये एंगल बीटा। तो देखो बेटा, जब ये दोनों केस में क्या अंतर है कि इसमें अल्फा की वैल्यू भी 90 डिग्री है, बीटा की वैल्यू भी 90 डिग्री है, यानी कि टाइम पीरियड को आप क्या लिख सकते हैं, 2 pi under root of L upon G sine alpha plus sine beta के बराबर। अल्फा बीटा जब 90 डिग्री तो अपने पास ये एक्सप्रेशन आ गया। तो इससे ये के बाद अगर दूसरा सवाल कुछ इसका थोड़ा सा मॉडिफाइड वर्जन पूछ लिया जाए तो हम लोग ये भी कर सकते हैं साथ ही। तो क्वेश्चन क्या पूछा? क्वेश्चन बोला कि अगर इस मास को थोड़ा सा नीचे लाया जाए, मास को थोड़ा सा नीचे लाया जाए, स्प्रिंग कांस्टेंट के दिया हुआ तो टाइम पीरियड बताइए। आपको बताना है टाइम पीरियड ऑफ shm कितना होगा। ट्राई करिए। देख बेटा, इस वाले सवाल को बताने के लिए दो तरीके बताता हूँ जिस पे आप आराम से कर सकते हैं। मान लो यहाँ से इसका डिस्प्लेसमेंट कुछ नीचे की तरफ, जैसे आपने मास को छोड़ा तो कुछ डिस्प्लेसमेंट हुआ होगा, मान लो वो डिस्प्लेसमेंट x1 होगा, तो x1 और टेंशन जो इनिशियली लग रहा है वो बराबर होगा, और उसके बाद इधर पे जो आएगा वो भी टेंशन ही आएगा। ठीक है, तो, तो अपने पास क्या लिख सकते हैं आप, mg किसके बराबर होगा, mg किसके बराबर होगा, वो बराबर होगा टेंशन के, और टेंशन किसके बराबर होगा, k टाइम्स x1 के बराबर होगा। तो ये इसका नया इक्विलिब्रियम पोजीशन हो गया। अब अगर हम लोग इस इक्विलिब्रियम पोजीशन को थोड़ा सा शिफ्ट करें, मतलब ऑब्जेक्ट को नीचे लेकर आ जाएँ, ऑब्जेक्ट को किसी और डिस्टेंस x से लेकर आए, तो अब क्या होगा, ये ऊपर नीचे इस इक्विलिब्रियम या मीन पोजीशन के अबाउट ट्रांसलेट करना या मोशन करना स्टार्ट करेगा, जो कि एक ट्रू एंड फ्रो मोशन होगा, और वहाँ से फिर हम लोगों को shm निकालना है। ठीक है, अगर हम लोगों ने नीचे इसे शिफ्ट करा है बेटा x, तो क्या होगा, क्या होगा वो चीज देखें तो नेट एक्सेलरेशन जो होगा वो किसके बराबर होगा, वो नेट फोर्स आप पहले देखें, नेट फोर्स किसके बराबर होगा, जो टेंशन लगेगा वो इधर जाएगा, तो इस पे नेट फोर्स की मैं वैल्यूज को लिख रहा हूँ। नेट फोर्स जो लग रहा होगा ऊपर की तरफ वो किसके बराबर होगा बेटा, k times x plus x one, ये स्प्रिंग का फोर्स जो कि टेंशन के एग्जैक्टली बराबर होगा, minus m g is equal to mass into acceleration. ठीक है, मास और एक्सेलरेशन के डायरेक्शन हमेशा अपोजिट है, मास अगर डिस्प्लेसमेंट नीचे है तो एक्सेलरेशन ऊपर की तरफ लग रहा होगा। अब mg और के एक्स वन दोनों बराबर हैं तो वो कट जाएँगे। वापस अपने पास क्या आएगा बेटा, mass is equal to acceleration, minus है, हम लोग मैग्नीट्यूड दिखा रहे हैं तो इसलिए सिर्फ उसकी बात नहीं कर रहे, एक्स के डायरेक्शन की बात नहीं कर रहे, तो हम लोग क्या लिख लिए, के इंटू एक्स के बराबर एक्सेलरेशन को कंपैरिजन करा, के अपॉन एम आया इंटू एक्स आया, यानी कि टाइम पीरियड तो हम लोगों ने देखा था वो किसके बराबर है, two pi under root M upon के, ठीक है। तो ये तो इसका आंसर निकल गया। समझ में आया ना ये बेटा? ये जो सब छोटा सा कंसेप्ट वापस से रिवाइज करा रहा हूँ, जो आपने लॉज ऑफ मोशन में पढ़ा होगा, और ये दो तीन बार वापस से काम आएगा, ठीक है, और बहुत जल्दी सवाल बन जाएगा। देख बेटा, अगर हमारे पास पुली अरेंजमेंट होता है, इसको सपोज मैंने फिक्स कर दिया है, अगर नहीं भी किया होता तब भी हम लोग निकाल लेते हैं, और कोई डिस्प्लेसमेंट दिया है इस एंड को, तो पुली कितने से चेंज होता है? याद करो पुली चेंज होने का एक्सप्रेशन था x one plus x two upon two के बराबर, लगभग मीन के बराबर था। अगर एक जीरो है तो एक्स ऑफ पुली कितने के बराबर आ गया, एक्स अपॉन टू के बराबर आ गया। इस बात को दिमाग में रखें, ठीक है, ये हम लोगों ने बहुत पहले कर रखा है। अब फोर्स की अगर बात करें बेटा, इक्विलिब्रियम में फोर्स किसके बराबर है, टू इंटू टेंशन के बराबर है, ठीक है। तो ये छोटा सा हिंट है जो अगले दो सवाल या दो बहुत अच्छे सवाल जिसमें टाइम पीरियड निकालने होते हैं उसमें ये काम आएगा, ठीक है। तो इसको जल्दी कॉपी कर लीजिए, फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं। तुरंत कॉपी करिए इसे। अपने से बोला गया टाइम पीरियड बताइए, और टाइम पीरियड किसका निकालना है अपने को, एक पुली दे दिया गया, उस पुली का अपर पार्ट स्प्रिंग से कनेक्टेड है, उस पुली का अपर पार्ट स्प्रिंग से कनेक्टेड है, आ, और ये इधर कनेक्टेड हुआ, इसको जरा हम लोग इस साइड कनेक्ट करते हैं, ये इधर कनेक्टेड हुआ और इधर मास कनेक्टेड हुआ, ठीक है, स्प्रिंग कांस्टेंट की। अब देखो बेटा, ये सवाल थोड़ा सा बच्चों को बहुत डिफिकल्ट लगता है, बट छोटा सा ट्रिक हम लोग बहुत आसानी से कर लेंगे, ठीक है। अपने को अगर टाइम पीरियड याद करना हो बेटा, तो time period is equal to क्या आया था, ठीक है, time period is equal to क्या आया था, एक तो आया था इनर्शिया अपॉन एक्सेलरेशन या के के बराबर स्प्रिंग कांस्टेंट, दूसरा डिस्प्लेसमेंट अपॉन जी के बराबर भी मैंने आपको दिखाया था, time period is equal to, है ना, दो चीजें दिखाई थी, उन दोनों को यहाँ पर हम लोग यूज करेंगे और देखेंगे कि कितने आसानी से ये हो जाता है, ठीक है। डिस्प्लेसमेंट अपॉन जी के बराबर भी हुआ था, time period is equal to two pi under root displacement upon g के बराबर भी बताया था एक एक्सप्रेशन, देख लीजिएगा, डिस्प्लेसमेंट अपॉन जी के बराबर या एक्सेलरेशन के बराबर, डिस्प्लेसमेंट अपॉन एक्सेलरेशन भी लिखे थे हम लोग। चलो, अगर पुली की बात की जाए बेटा, है ना, पुली की बात किया जाए तो अगर डिस्प्लेसमेंट ऑफ मास एक्स होता है, suppose displacement of mass x होता है, तो डिस्प्लेसमेंट ऑफ पुली कितना होगा, वो हो जाएगा अपने पास एक्स बाई टू के बराबर, है ना, एक्स बाई टू के बराबर, अभी अभी देखा। और अगर यहाँ पे टेंशन लग रहा है अपने पास टी, है ना, तो टी किसके बराबर होगा, एम जी के बराबर, ठीक, तो यहाँ पर जो फोर्स लगेगा स्प्रिंग पे, जो फोर्स लग रहा होगा वो टू टी के बराबर होगा। स्प्रिंग पे जो फोर्स लग रहा होगा वो टू टी के बराबर होगा। तो फोर्स ऑन स्प्रिंग जो कि टू टाइम्स टेंशन के बराबर है, टू टाइम्स टेंशन के बराबर है, और वही बराबर हो जाएगा किसके टाइम्स बेटा, के टाइम्स एक्सपी के बराबर है, डिस्प्लेसमेंट ऑफ टी। ठीक है, अब अगर और देखा जाए बेटा तो इसे हम लोग लिख सकते हैं टेंशन को टू टाइम्स एम जी के बराबर लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं हम लोग के टाइम्स एक्स अपॉन टू निकाल सकते हैं। यानी एक्स की वैल्यू कितनी आ गई बेटा, four times M G upon K के बराबर। अब ये आ गया तो टाइम पीरियड कितना आ जाएगा बेटा, time period is equal to two pi under root X upon G के बराबर। एक्स की जगह पे क्या आ गया बेटा, फोर एम जी अपॉन के, ठीक है, और यहाँ पर आ गया अपने पास जी जो कि acceleration, G G cancel out हो गया, फोर का ये बाहर निकल गया, तो टाइम पीरियड का एक्सप्रेशन कितना आ गया बेटा, टू का अंडर रूट बाहर, फोर का अंडर रूट बाहर निकल गया टू, तो ये आया four pi under root of M upon K, M upon K, ये आया इसका एक्सप्रेशन। ठीक है, चलो तो क्वेश्चन कुछ ऐसा बोला गया दूसरा कि यहाँ पर अब अरेंजमेंट जो है कुछ इस टाइप का किया गया, मास और स्प्रिंग यहाँ लगा हुआ है, तो अपने को बताना है अगेन टाइम पीरियड बताना है। फिर से सोचो वापस वही बात, अगर अपना पुली का डिस्प्लेसमेंट हो कितना, एक्स हो या एक्सपी पुली का, एक्स मान लेते हैं, पुली का डिस्प्लेसमेंट नीचे आया है पुली एक्स से, तो ये वाला पार्ट का डिस्प्लेसमेंट कितना होगा बेटा, हम लोगों को पता है एक्सपी या पुली का जो डिस्प्लेसमेंट होता है वो एक्स बाई टू होता है, है ना, अगर ये एक्स है, यानी कि जो मास है, मास है या इस वाला जो एंड है उसका डिस्प्लेसमेंट अगर एक्स था तो पुली, पुली का डिस्प्लेसमेंट कितना था, एक्स बाई टू, तो अगर पुली का डिस्प्लेसमेंट हो एक्स तो मास का डिस्प्लेसमेंट कितना हो जाएगा, टू एक्स के बराबर, यानी ये वाला जो डिस्प्लेसमेंट होगा वो टू एक्स के बराबर होगा। कैसे, वापस से मैं लिख के बता रहा हूं, XP is equal to, XP is equal to जो एंड था एक्स ई लिख देता हूं, या डायरेक्टली आप इसको एक्स वन एक्स टू भी लिख सकते हैं, इसका डिस्प्लेसमेंट जीरो हो गया, XP is equal to X upon two रहेगा, अगर इसका डिस्प्लेसमेंट एक्स लिया तो एक्स ई या स्प्रिंग का वो टू एक्स के बराबर हुआ, तो चलो बहुत बढ़िया टू एक्स के बराबर हुआ। अब अगर यहाँ पे अपने पास मान लो जो टेंशन लग रहा है वो अपने को पता है, तो टेंशन की वैल्यू एम जी के बराबर है, तो इधर का टेंशन कितना होगा बेटा, यहाँ का टेंशन टी बाई टू के बराबर हो जाएगा, यानी जो फोर्स ऑन स्प्रिंग लग रहा है वो कितने के बराबर होगा बेटा, एम जी अपॉन टू के बराबर होगा, उसका डिस्प्लेसमेंट कितना, स्प्रिंग इनटू टू एक्स के बराबर होगा। यानी इस केस में जो बेटा एक्स आया अपने पास वो आया है एम जी अपॉन टू के के फोर के के बराबर आया है। M G upon four K के बराबर आया। अब वापस से टाइम पीरियड अगर निकालें, टाइम पीरियड निकालें तो वो किसके बराबर आ जाएगा बेटा? Two pi under root X by G के बराबर। एक्स आया अपने पास M G upon four K into G, G ने जी को मार दिया, टू बाहर चल के टू को मार दिया, तो आया आंसर, फाइनल आंसर जो आया बेटा वो एम जी पाई ऊपर अब एम अपॉन के के बराबर आया। ठीक है, फोर बाहर निकल कर टू को कैंसिल आउट कर देगा। देखो बेटा, अगर ये सवाल दिया हो अपने पास, इस सवाल में आप एक बात नोटिस कर सकते हैं कि ये जो स्प्रिंग है, ये स्प्रिंग ऐसे आया, ऐसे आया, इधर से गया और इधर से दूसरा स्प्रिंग, तो दोनों स्प्रिंग कैसे कनेक्टेड है बेटा? सीरीज में है, दोनों स्प्रिंग सीरीज में कनेक्टेड है। अगर स्प्रिंग सीरीज में कनेक्टेड है, दो स्प्रिंग है, तो के इक्विवेलेंट कितना आता है बेटा? K one into K two upon K one plus K two के बराबर आता है। यानी इसको, इस पूरे अरेंजमेंट को मैं वापस कैसा लिख सकता हूं बेटा? इस पूरे अरेंजमेंट को मैं वापस ऐसा लिख सकता हूं, के इक्विवेलेंट और यहां मास, और इसका अभी अभी हम लोगों ने टाइम पीरियड निकाला, that is two pi under root of M upon, है ना, फोर के था, फोर के से टू बाहर आया था, टू टू चला गया था और यहाँ पे के इक्विवेलेंट आया था। ठीक है, तो टाइम पीरियड कितना हो गया? ये हो गया pi under root of M into K one plus K two, K one plus K two upon K one into K two. ठीक है, ये हो गया इसका आंसर। जो अगला सवाल है, इसमें टाइम पीरियड के लिए बोला कि मान लो एक्स एक्सिस में या एक्स डायरेक्शन में इलेक्ट्रिक फील्ड है, ये हम लोग ट्वेल्व में थोड़ा सा पढ़ेंगे वापस से। तो force due to electric field क्या हो जाता है, वो होता है चार्ज इनटू इलेक्ट्रिक फील्ड के बराबर होता है। और इसमें एक बॉब रख दिया गया या पेंडुलम विथ मास एम रख दिया गया, लेंथ एल, तो मास एम लेंथ एल का एक पेंडुलम रख दिया गया है इसमें। तो अब देखो बेटा, इस पे फोर्स किधर लगेगा, यहां पर लगेगा फोर्स कौन सा, क्यू ई लगेगा। यहां पर जो फोर्स लग रहा है वो अपने पास किसके बराबर लग रहा होगा, एम जी लग रहा होगा। अगर एक्सेलरेशन की बात किया जाए तो यहाँ पे एक्सेलरेशन कितना लगेगा, या एक्स डायरेक्शन में जो एक्सेलरेशन होगा वो कितने के बराबर होगा, वो होगा फोर्स अपॉन मास के बराबर, और इस डायरेक्शन में जो एक्सेलरेशन होगा जी के बराबर। तो नेट इनका जो जी इफेक्टिव अगर आप निकालें तो वो कुछ ये रहेगा, that is G square plus Q E upon M का whole square, Q E upon M का होल स्क्वायर। और अगर ये दोनों अपने को पता है, ये दोनों अपने को पता है, तो हम लोग टाइम पीरियड इसका डायरेक्टली निकाल सकते हैं। टाइम पीरियड क्या होता है अपने पास, two pi under root of L upon G effective.
जी इफेक्टिव और जी इफेक्टिव की वैल्यू यही है अपने लिए क्या? जी इफेक्टिव तो जी इफेक्टिव को उठाकर यहाँ पे पुट कर देना, अपना आंसर आ जाएगा। देख बेटा, दूसरा जो पूछा जा सकता है, वो time period for torsional pendulum बोला जा सकता है। Time period period for torsional pendulum pendulum. ये क्या होता है बेटा? एक बॉब जैसा होता है, यहाँ पे एक स्ट्रिंग कनेक्टेड होता है, इसको आप घुमाते हैं, छोड़ देते हैं, तो फिर यू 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 ये घूमता है, इस पे टॉर्शन एक्ट होता है है ना? तो टॉर्शन के लिए अगर टाइम पीरियड नॉर्मल स्प्रिंग के लिए क्या था बेटा? Two pi under root of M upon K के बराबर। अब एम क्या था? ये था अपने पास इनर्शिया, और के क्या था? ये था फोर्स कांस्टेंट या स्प्रिंग कांस्टेंट कांस्टेंट। अगर टॉर्शन के केस की बात किया जाए, मान लो ये अपने पास रॉड है और इस रॉड के नीचे एक डिस्क लगा दिया गया, इसी डिस्क को आप ट्विस्ट कर रहे हैं तो ये ऐसे घूमेगा, ऐसे चमकरेगा। तो इसके लिए टाइम पीरियड अगर निकाला जाए, टाइम पीरियड निकाला जाए तो टू पाई इनर्शिया क्या हो जाएगा टॉर्शन के केस में? मोमेंट ऑफ इनर्शिया, और स्प्रिंग कांस्टेंट क्या हो जाएगा? सी के बराबर होगा। याद करो सी की वैल्यू भी हम लोग बात किए थे, है ना? सी की वैल्यू भी हम लोगों ने बात किया था पहले, याद है क्या कुछ? देखो बेटा के को कैसे हम लोग याद किए थे? ए वाई अपॉन एल के बराबर याद किए थे, ठीक है। वैसे ही हम लोग सी को भी याद किए थे टॉर्शन के केस में। कितना था याद करो जरा, याद कर बेटा, सी की वैल्यू थी जब, याद करो जरा सा, ए के जगह पे टॉर्शन के केस में या सीयर के केस में क्या आया था? जी आ जाता है, और एरिया के जगह पे क्या आ गया? पाई इंटू are का power four into G upon two L के बराबर था, ठीक है। टॉर्शनल के केस में टॉर्शनल कांस्टेंट, और ये कौन सा था? मटेरियल कांस्टेंट भी हम लोग बोले थे, फोर्स कांस्टेंट भी बोले थे। तो इस केस में सी की वैल्यू क्या थी? पाई आर का power four into G, G क्या था? Modulus of rigidity upon two L के बराबर। और आई अपने पास क्या है? आई तो है अपने पास मोमेंट ऑफ इनर्शिया, ये है मोमेंट ऑफ इनर्शिया। और सी की वैल्यू हम लोग क्या जानते हैं? इसे आप टॉर्शनल कांस्टेंट भी बोलते हैं, टॉर्शनल कांस्टेंट, ठीक है। तो ये अपने पास टॉर्शन के केस में टाइम पीरियड आ जाएगा।
अगर हम लोग एनर्जी इन shm की बात की जाए, कोई भी लेते हैं हम लोग shm, सभी में सेम कंसेप्ट है, चाहे स्प्रिंग मास सिस्टम भी ले ले तब भी सेम ही कंसेप्ट है। मान लो ये अपने पास प्लेटफॉर्म हुआ, ये उसका इक्विलिब्रियम पोजीशन हुआ, यहाँ से अपने पास स्प्रिंग आया और ये स्प्रिंग कनेक्टेड है, ठीक है। तो इक्विलिब्रियम पोजीशन चलो पीछे ले लेते हैं, थोड़ा सा पीछे ले लेते हैं इक्विलिब्रियम पोजीशन। यहाँ से अगर किसी डिस्टेंस, ये मैक्सिमम एम्पलीट्यूड है और ये एक्स पे ले लेते हैं, तो इसके पास एक पोटेंशियल एनर्जी भी होगा, एक काइनेटिक एनर्जी भी होगा। Potential energy as a function और स्प्रिंग का पोटेंशियल एनर्जी है, है ना। तो स्प्रिंग का पोटेंशियल एनर्जी जो अपने पास है वो कितना है, स्प्रिंग का पोटेंशियल एनर्जी वो है अपने पास हाफ के एक्स स्क्वायर के बराबर होता है। और एक्स कैसा होता है बेटा अपने पास, x is equal to A sine omega T के फॉर्म में है। यानी पोटेंशियल एनर्जी को जो लिखे हम लोग वो किसके बराबर है, half K A square sine square omega T के बराबर है। अगर यहाँ से वेलोसिटी निकाला जाए बेटा तो वेलोसिटी कितना आ जाएगा अपने पास, A omega cos omega T के फॉर्म में होगा। यानी अगर इसका काइनेटिक एनर्जी पूछा जाए बेटा तो वो किसके बराबर होगा, हाफ एम वी स्क्वायर के बराबर होगा। हाफ एम वी की वैल्यू कितनी आ गई बेटा, A square omega square, A square omega square, और क्या आ गया अपने पास, A square omega square cos square omega T के बराबर आ गया, ठीक है। अब इन सबको हम लोग और सिंप्लीफाई कर दें, इसको हम लोग और सिंप्लीफाई कर दें तो टोटल एनर्जी पहले सोचो कितना होगा। Total energy will always be equal to sum of kinetic energy plus sum of potential energy, ठीक है, ये है टोटल एनर्जी। तो सम ऑफ काइनेटिक एनर्जी अपने पास कितना है बेटा, काइनेटिक एनर्जी अगर देखा जाए तो वो है अपने पास हाफ एम ओमेगा स्क्वायर। अब ओमेगा क्या होता है बेटा, याद कर, omega is equal to under root of K upon M के बराबर होता है, है ना, तभी टाइम पीरियड रेसिप्रोकल होकर आ जाता है टू पाई अंडर रूट, ठीक है, under root M by K. तो ओमेगा स्क्वायर की वैल्यू अगर लिखा जाए तो ये के अपॉन एम के बराबर है, इनटू इनटू एम्पलीट्यूड का स्क्वायर ये आया cos square omega T plus यहाँ पे अपने पास half K into A square into sine square omega T, ठीक है। देख क्या क्या होगा, एम एम कट जाएगा, हाफ के स्क्वायर आ जाएगा, हाफ के ए स्क्वायर आ जाएगा बाहर, अंदर आया कॉस स्क्वायर साइन स्क्वायर जिसकी वैल्यू वन आया, तो टोटल एनर्जी आया जो कि कांस्टेंट रहेगा। तो अगर ग्राफ की बात की जाए बेटा, ग्राफ की बात की जाए, ठीक है, तो मान लेते हैं ग्राफ में हम लोग ये पोजीशन ले लेते हैं, है ना, या टाइम पीरियड ले लेते हैं, और ये हम लोगों ने एनर्जी ले लिया। तो अपने को पता क्या चला अभी कि टोटल एनर्जी जो रहेगा वो कांस्टेंट रहेगा, तो टोटल एनर्जी हमेशा कांस्टेंट है।
अगर ये t is equal to zero का टाइम लिया जाए, बिल्कुल इनिशियल फ़ेज़ लिया जाए यहाँ पर, ठीक है, बिल्कुल इनिशियल फ़ेज़ लिया जाए, तो सबसे पहले क्या होगा, सबसे पहले कौन सा एनर्जी रहेगा अपने पास। अपने को पता है जब ये एकदम स्टार्टिंग वाले पॉइंट पे है तो वहाँ पर, या मीन पोजीशन पे, तो वहाँ पे कौन सी एनर्जी मैक्सिमम होती है, कौन मिनिमम होती है। पोजीशन क्योंकि ज़ीरो के बराबर होता है तो पोटेंशियल एनर्जी की वैल्यू तो ज़ीरो के बराबर होगी। पोटेंशियल एनर्जी मैक्सिमम का होगा जहाँ एक्सट्रीम पोजीशन होगा, t is equal to zero पे अगर देखा जाए अपने पास तो वो है काइनेटिक एनर्जी है अपने पास। तो काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम है, ये मैक्सिमम एनर्जी कम होता है, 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 फिर ये बढ़ता है, बढ़ता है, बढ़ता है, बढ़ता है, बढ़ता है, बढ़ता है। वैसे ही अपने पास अगर दूसरा एनर्जी लिया जाए, पोटेंशियल एनर्जी की बात किया जाए, तो वो कुछ ऐसा है, ठीक है, ठीक है। ये तो अपने पास टाइम के साथ का कर्व हुआ। तो अगर बेटा इसका टाइम पीरियड देखा जाए, इसका टाइम पीरियड देखा जाए अपने पास, और इसको और आगे तक लेके चले जाते हैं, तो याद करो बेटा काइनेटिक एनर्जी कितनी बार आता है एक shm मोशन में। चलो स्प्रिंग का मास सिस्टम या पेंडुलम वाला ही करे तो पहले पोटेंशियल एनर्जी मैक्सिमम था, फिर नीचे आया, फिर इधर आया, पोटेंशियल एनर्जी वापस से मैक्सिमम हो गया, फिर पोटेंशियल एनर्जी ज़ीरो हुआ, फिर पोटेंशियल एनर्जी आया। तो देखो बेटा इसका टाइम पीरियड देखना अगर, तो यहाँ पे मैक्सिमम था, फिर ज़ीरो हुआ, फिर इधर आया, मतलब पोटेंशियल एनर्जी को मैक्सिमम कितना टाइम में लग रहा है पहुँचने के लिए, तो टी बाई टू पे चल रहा। यानी कि अगर एनर्जी का टाइम पीरियड लिया जाए, चाहे वो कोई सा भी एनर्जी है, काइनेटिक एनर्जी, पोटेंशियल एनर्जी, दोनों का एनर्जी का टाइम पीरियड अगर लिया जाए, एनर्जी का टाइम पीरियड लिया जाए, तो वो किसके बराबर है, आधा ऑफ the shm motion, यानी टी बाई टू के बराबर है, ठीक है, वो टी बाई टू के बराबर है, यानी ये इधर से इधर आएगा फिर उभर जाएगा, अब इधर तो अपने पास जगह भी नहीं बाकी रहा, ठीक है। अगर इसी का दूसरा कर्व भी बनाया जाए बेटा, इसका दूसरा कर्व भी चलो बना लेते हैं हम लोग, इसका दूसरा कर्व बनाया जाए, थोड़ा और अच्छे से बनाते हैं, यहाँ से बनाते हैं, ठीक है। ये अपने पास एम्पलीट्यूड के फंक्शन में बना रहे हैं हम लोग, है ना, एक्स के फंक्शन में, एनर्जी के फंक्शन में, वहाँ पे टाइम के लिए बनाया था। अच्छा, एक कांस्टेंट एनर्जी भी अपने पास टोटल पहले, और जब वो x is equal to zero पे है तो वहाँ पर x is equal to zero पे कौन सा एनर्जी है, वहाँ पे तो सिर्फ कौन सा एनर्जी है, काइनेटिक एनर्जी है। तो ये वाला कर्व कलर चेंज कर लिया जाए, अगर लिया जाए तो यहाँ से, यहाँ से अपने पास ये कर्व कुछ ऐसा आया पोजीशन के साथ, ये कौन कौन सा पोजीशन होगा? ये प्लस ए, ये माइनस ए है। एम्पलीट्यूड पे एनर्जी की वैल्यू जीरो है। कौन सी एनर्जी की वैल्यू जीरो होती है एम्पलीट्यूड पे? तो अपने को पता है वो कौन सा एनर्जी होता है जिसका एम्पलीट्यूड पे जीरो होता है। और एम्पलीट्यूड पे मैक्सिमम कौन सा एनर्जी होता है? एम्पलीट्यूड पे मैक्सिमम होता है एनर्जी पोटेंशियल एनर्जी का कर्व। तो ये एनर्जी मैक्सिमम है, ये अपने पास पोटेंशियल एनर्जी का कर्व है। और एम्पलीट्यूड जीरो पे एनर्जी जो मैक्सिमम है वो कौन सा कर्व है अपने पास? काइनेटिक एनर्जी का कर्व है। ठीक है, तो ये दो कर्व हैं जो अपने लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इन दोनों कर्व को लिखो, इस न्यूमेरिकल को करो, इस न्यूमेरिकल को करो। रिड्यूस्ड मास का कंसेप्ट जो बताया था पहले, दोनों लगेगा और दोनों पैरेलल में भी है, है ना। तो पैरेलल के लिए के इफेक्टिव क्या होगा वो निकालें, रिड्यूस्ड मास का कंसेप्ट निकालें, फिर ये आपसे सॉल्व हो जाएगा। ट्राई करिए। इसका अगर रिड्यूस्ड मास देखो बेटा, म्यू की वैल्यू वो किसके बराबर आएगी? एम बाई टू के बराबर आएगी। के इफेक्टिव अगर देखो तो टू के के बराबर आ जाएगा, क्योंकि दोनों पैरेलल में कनेक्ट है। इसके बाद कुछ खास बात नहीं हो गया। Time period is equal to two pi under root of mu upon K effective. जब आप वैल्यूज रखोगे तो आपको सिंप्लीफाई करके देखना, आंसर अपना थर्ड आ जाएगा। देख बेटा, अगर इस सवाल में देखो, है ना, इस सवाल में देखो तो क्या बोला, इस स्प्रिंग है अपने पास जिसको कट किया गया है, ठीक है। क्या बोल रहा, पहले एक स्प्रिंग था और ब्लॉक सिस्टम था जिसका टाइम पीरियड था कुछ टी, तो टाइम पीरियड का फॉर्मूला अपने पास होता है two pi under root of M upon K, है ना, तीस मार खान। Now the spring is cut into four equal part. तो अगर कोई अपने पास स्प्रिंग है, इसको चार इक्वल पार्ट में कट किया गया है, तो K is inversely proportional to length. अगर लेंथ वन बाई फोर हो गया है, लेंथ वन बाई फोर हो गया है, तो स्प्रिंग कैसा होगा, फोर टाइम्स के हो जाएगा। आप एक स्प्रिंग को लो, उसको कट कर दो, तो छोटा वाला जो स्प्रिंग होगा ना, उसको आपको कंप्रेस करने में ज्यादा ताकत लगाने की जरूरत पड़ेगी। आप देखना, इसे ट्राई करना घर पे, आपको दिख जाएगा। तो अगर ये फोर टाइम्स हुआ है तो नया वाला मास में तो कोई सिस्टम नहीं हुआ, चेंज नहीं हुआ, तो T dash is equal to कितना हो जाएगा, two pi under root of M upon four upon K के बराबर। तो फोर का अंडर रूट कितना आ जाएगा, टू आ जाएगा, जो कि एग्जैक्टली उसका आधा रहेगा। तो टी डैश की वैल्यू कितनी हो जाएगी, टी बाई टू के बराबर हो जाएगी, और यही हो जाएगा अपना आंसर।